Class nine math chapter six lines and angle exercise six point two question number two है। In figure if A B parallel to C D और C D parallel to E F हमें ये गिवन है कि ए बी सी डी के पैरेलल है और जो सी डी है वो ई एफ के पैरेलल है। एंड वाई और जेड का रेशियो दे रखा है three is to seven. Y और एंगल वाई है, वाई का मतलब एंगल वाई और जेड का मतलब एंगल जेड, इन दोनों का रेशियो दे रखा है three is to seven. Find X, X हमने निकालना है, ठीक है। अब इस फिगर को समझेंगे हम। ए बी है एक लाइन, ए बी है एक, क्या है सी डी है और तीसरी है ई एफ, ठीक है। ए बी और सी डी ये आपस में क्या है, पैरेलल है। सी डी और ई एफ ये आपस में पैरेलल हैं, ठीक है। तो क्या कहने का मतलब है जो ए बी है वो सी डी के पैरेलल है और ई एफ है वो भी सी डी के पैरेलल है। इसका मतलब क्या हुआ, ए बी और ए बी और ई एफ आपस में पैरेलल है। अभी किया था ना हमने, सी डी किसके पैरेलल है, ए बी के, ऐसी सी डी किसके पैरेलल है, ई एफ के, यानी कि ए बी ई एफ के पैरेलल हो जाएगा, ठीक है। पता है ना आपको, अगर दो लाइनें सेम एक लाइन के पैरेलल हो तो वो आपस में पैरेलल हो जाती हैं। ये हमने इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में किया था। अब देखो ये ए बी है, ये सी डी है, ये ई एफ है, ठीक। और हमें क्या गिवन है, ये एक्स है, ये वाई है, ये जेड है। वाई और जेड का हमें रेशियो पता है थ्री इज टू सेवन, क्या है, थ्री इज टू सेवन. और मैंने आपको बताया था जब भी ये रेशियो वाला क्वेश्चन आए तो आप ऐसे मान लिया करो, जैसे ये थ्री है, थ्री एक्स मान लो इसको, और सेवन को क्या मान लो, सेवन एक्स, क्योंकि यहाँ पे एक्स पहले से ही है, यानी कि हम एक्स के अलावा और कुछ मान लेते हैं। इसको थ्री ए मान लेते हैं, ठीक है, इस एंगल को, एंगल वाई को मान लेते हैं हम थ्री ए और एंगल जेड को मान लेते हैं हम सेवन ए, ठीक है। इसको एंगल वाई को हमने मान लिया थ्री ए और एंगल जेड को हमने मान लिया कितना, सेवन ए, ठीक है। अब देखो कैसे करेंगे, चलो करते हैं अब। Since A B parallel to C D और C D parallel to E F, यानी कि ई एफ भी सी डी के पैरेलल है और ए बी सी डी के पैरेलल है, यानी कि ये दोनों आपस में पैरेलल हो जाएंगे। A B parallel to E F, A B और ई एफ क्या है, पैरेलल है, तो एक्स और जेड क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। ये एंगल एक्स और एंगल जेड इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। एक मिनट के लिए आप देखो, ये ए बी है, ये ए बी है और ये क्या है, ई एफ। बीच वाली लाइन को भूल जाओ आप एक मिनट के लिए, ठीक है। इस लाइन को सी डी को भूल जाओ और ये ट्रांसवर्सल ऐसे कट कर रही है, ठीक है। ये है एंगल एक्स और ये है एंगल जेड, ठीक है। मैंने बीच वाली लाइन नहीं बनाई है, ठीक है। ए बी और ई एफ लिया सिर्फ, ये दोनों पैरेलल है, अभी अभी हमने प्रूव किया है। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या हो जाएँगे, कौन से एंगल है ये, एक्स और जेड कौन से एंगल बन रहे हैं भाई इस, इसके अनुसार ये बन रहे हैं भाई अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। तो एंगल एक्स और एंगल जेड, एंगल एक्स और एंगल जेड क्या हो गए, इक्वल हो गए। इसको बोलेंगे हम अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, इसके कारण ये इक्वल हो गए, ठीक है, क्योंकि लाइंस क्या थी, पैरेलल थी। अब और क्या गिवन है हमें, Y is to, Y ratio, Y और जेड का रेशो दे रखा है थ्री इज टू सेवन। तो हमने वाई को मान लिया थ्री ए और जेड को मान लिया हमने सेवन ए, ठीक है। वाई को थ्री ए और जेड को हमने मान लिया एंगल को सेवन ए। अब देखो ए बी और सी डी क्या है, ए बी और सी डी क्या है, पैरेलल है। अब सिर्फ मैं ए बी और सी डी ले रहा हूँ, ये ए बी है और ये सी डी है, ये ए बी और ये सी डी, ठीक है। ये दोनों क्या है, पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल ऐसे कट कर रही है। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये वाला एंगल एक्स है और ये वाला एंगल क्या है, वाई। तो इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, आप कहोगे ये तो को इंटीरियर एंगल है। ये कौन से एंगल है, co interior angle, angle on the same side of the transversal है। तो इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो इन दोनों एंगल का सम लिख दो आप, क्योंकि A B parallel to C D है और ये ट्रांसवर्सल कट कर रही है, तो इन दोनों एंगल का सम कितना हो जाएगा, 180 हो जाएगा। Angle X plus angle Y is equal to 180, ठीक है। ये इक्वेशन वन मानी थी हमने और इस, इसको मान लो इक्वेशन टू। और रीज़न यहाँ पे लिखेंगे angle X plus angle Y क्यों हुआ 180, sum of co interior angle, ये को इंटीरियर एंगल का सम है, ठीक है। अब ले लो from one and two, equation one और इक्वेशन टू, ठीक है। अब हमारे पास इक्वेशन टू ये थी, X plus Y is equal to one eighty, और इक्वेशन वन से हमें पता लगा एक्स और जेड क्या है, इक्वल है। तो इस एक्स की जगह हमने क्या लिख दिया, जेड लिख दिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि ये दोनों क्या थे, इक्वल थे, अभी अभी हमने प्रूव किया है ऊपर, ठीक है। तो एक्स की जगह हमने जेड लिख दिया तो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। अब वैल्यू पुट कर दो, हमारे पास जेड हमने कितना माना था, सेवन ए, और वाई कितना है, थ्री ए। तो seven A plus three A कितना होता है, ten A is equal to one eighty. A की वैल्यू कितनी आएगी, टेन मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड, तो हमारे पास आ गया वन एटी बाई टेन, कट गया जीरो से जीरो, ए आ गया हमारे पास एटीन, ठीक है, एटीन डिग्री आ गया ए। और यानी कि जेड क्या था, जेड हम हमने क्या माना था, सेवन ए माना था। जेड क्या माना था हमने, सेवन ए। तो जेड की वैल्यू निकालो, सेवन मल्टीप्लाई ए, यानी कि ए की वैल्यू कितनी है, एटीन है, seven multiply eighteen one twenty six. Z angle Z कितना आ गया, वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री, ठीक है। और एंगल जेड और एंगल एक्स, एंगल जेड क्यों निकालना, क्योंकि एंगल जेड और एंगल एक्स क्या है, दोनों इक्वल हैं, ठीक है। तो इक्वल हैं तो एंगल एक्स एंगल जेड के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। जो एंगल जेड की वैल्यू है वही एंगल एक्स की वैल्यू होगी, ठीक है, क्योंकि अभी अभी हमने प्रूव किया है कि एंगल एक्स और एंगल जेड इक्वल हैं। तो एंगल एक्स भी कितना आ गया हमारे पास, 126 डिग्री, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन। इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।